हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पे आप सभी का दोस्तों बात करेंगे SSE Phase 11 के अंदर जो आपकी वेकेंसी आई थी जिसका रजल्ट अभी हाल ही में जारी किया गया है तो उसमें कुछ कंडिडेट के डाउट है कि अब अब टायर 2 हो गया फेज 2 हो गया एक्जाम का या फिर हमारा जो फोम था उसमें अमने experience certificate अपना नहीं उसमें लगाया था क्योंकि उसमें mandatory नहीं था तो इस सम्मन्द में बहुत से doubt है लड़कों के और phone कर रहे हैं बार बार तो उस पे थोड़ा सा आज हम clear कर देंगे कि क्या process रहने वाला है आगे अपने document कहां पे वेजने हैं क्यों वेजने हैं और experience certificate नहीं लगाया तो क्या करें उस पे थोड़ाई से हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले यह आपको notification था notification के अंदर आपकी कई सो पोस्टे थी यान कि कई पोस्टे थी अलग-अलग department वेरिस दिपार्टमेंट में और अलग-अलग योगता qualification के उपर जैसे आप यह देख सकते होगी यह एक वेकंसी नोटिफिकेशन था जिसके अंदर पोस्ट कटेगरी यह वाज थी MTS की वेकंसी थी laboratory barrier के अंदर तो integrated headquarter MOD Navy इसके अंदर आपकी metric बेस पे थी यह वेकंसी यह रहने वाली थी category wise तो इस इस वेकंसी के अंदर कोई भी अब phase 2 exam नहीं होगा और कोई ही इसके अंदर experience भी आपको नहीं बेजना था हाँ अगर in only laboratory या laboratory BRR का आपके पास कुछ भी अगर qualification मांगा था उस समय यह form बरते वक्त वहाँ पर आता था option की आप laboratory का आपका अपना experience नहीं है या आपने जो diploma किया है वो upload करें किसी canvas आपने upload नहीं किया और अब आप सोच रहें कि मैं document बेजूँगा तो उसमें मेरे को reject करेंगे या नहीं करेंगे तो मैं आपको बता दूँ दोस्तों आपको अपना diploma जरूर उसमें साथ बेजना है यह सिर्फ अब भगवान के उपर है या वो एससी के उपर है कि वो accept करें या ना accept करें क्योंकि mandatory sign भी नहीं था कॉलम में आपको वहाँ पे बेजना और बेजना भी जरूरी था तो लेकिन आप इसका क्या ही रहने वाला है वो सिर्फ SSC के आत में है तो आप चोब भी डोकुमेंट सेंड करें तो उसमें अपना diploma भी सेंड कर सकते हैं या जैसे SSC MES की बढ़ती थी मैं आपको एबर सर्च कर लेता हूं MES की जो वेकेंसी थी यह वाली एक सेकेंड इसे तो नहीं आ रहा है वो 326 से हम सर्च करेंगे यह रही दोस्तों हाँ Military Engineering Service यानि की MES के जो आपके अंदर ड्राइवर की वेकेंसी थी तो इस वेकेंसी के अंदर अच्छी खासी पोस्ट है थी लेकिन Experience Certificate भी मांगा था और Experience Certificate उसी का चलेगा जिसके पास Heavy License था वो ही इस बरती के लिए eligible है ना light वाले license वाले form भेज कर अपना time खराब ना करे तो सिर्फ इसके अंदर आपका Heavy License जिसके पास था उसी का ही accept होगा और कुछ बच्चों ने Experience Certificate नहीं लगाया जिसके कारण अब वो प्रेशान है या किसी ने Experience Certificate लगाया है अब उनको उसका address नहीं पता कि क्या वरे क्या ना वरे तो ये एक बहुत बड़ी चूक की है आप लोगों ने तो अब आपका सिर्फ एक ही उपाय है कि आप अपने सारे document और वो Experience Letter जरूर साथ में बेजे नहीं है तो बनवा के बेजे क्या पता ऐसे से आप सबके form accept कर ले स्क्यूर्टने में आपके accept हो जाए नहीं होते हैं तो फिर वो आपकी गलती पहले ही हो चकी है और हो जाएगे accept तो आपकी फिर इसमें बले-बले हो जाएगी तो यही information थी जो आपसे बार-बार comments आ रहे थी आप पूछ रहे देगी मैंने यह नहीं बरा किसी की DMC नहीं आई है किसी की metric की अपना post graduation certificate नहीं आई है तो वो सब अपना result उसके साथ attach कर दे सभी documents self attach करने एक बर फिर से बता देता हूँ documents क्या-क्या है speed post कैसे करना है बहुत से candidate को यह नहीं पता कि अब next process क्या होने वाला था तो वीडियो जरूर पूरी देखा करें क्योंकि बहुत से candidate ने सिर्फ result देख लिया और उसमें नाम देखके खुश हो रहे हैं कि हमारा तो हो गया लेकिन उनको बता दूँ कि यह एन एक जरू एट है जो bottom section उसमें लिखा गया है आप shortlisted हो next stage के लिए आज आपका scrutiny होगा documents का तो आप अपने सारे documents self-attest करके यह देखो self-attest करके self-attest करके in respect of educational qualification जो आपकी qualification है यानि कि 10 भी बार भी post-graduation तो या फिर equivalent उसके जो भी है या फिर experience letter भी send करना है category भी आपकी कौन सी है schedule cash SC ST OBC तो यह हाँ पर आपने अपना OBC certificate EWS है तो EWS certificate SC है तो schedule cash certificate और ST है तो अपना ST का certificate age का 10th का हो जाता है metric का certificate हो जाता है उसके अलावा driving license experience certificate आधार card यह सारे आपको send करने age relaxation अगर आपने लिया है तो भी send करे hard को भी सब की एक एक print out निकलवा के send कर सकते और हाँ SSC की time जो आपने form बादा उसका print out भी send करना है 6 October 2023 से पहले speed post करना है और उस लिखाफे के अंदर लिखना है उपर लिखना है कि matriculation level की बरती है और post category हमारी यह है कि nr2326 on the top of the envelope यानि कि envelope के उपर उसके आलावा मैं आपको बता देता हूँ कहां address रहेगा CR reason यानि कि उक्तरप्रदेश से जो लगबग candidate है उनका CR reason पड़ता है तो अपना region चेक करके ही form आपे बहेजे उसके बाद mes जो driver की थे लिए उसके लिए special a की ही region था nr region यानि कि northern region तो उन सब को यहां पे अपना लिफाफा है यानि envelope यानि कि चिठ्थी send करनी है speed post पे address ये लिखना है envelope के उपर और envelope के उपर वो उपर जो बने बताई थी वो भी लिखना है कि 10th matriculation level और आपका post number जरूर लिखना है उसके अलावा ये अलग-अलग region है nwr में जो पड़ता है उसको ये वेजना यहां पे address में उसके बाद southern region में है जो इसको यहां पे वेजना है western region वालों को यहां पे वेजना है regional director staff selection commission first floor south wing पतिष्ठाव हवन महरशी करवे रोड करव रोड मुंबे महराष्टरा में उसके बाद तो कोई नहीं है section इसके अलावा तो यही information देनी थी दोस्तों जो आप से बार बार सवाल आए थे हमें तो description आप हमारे telegram group का link है आप आप जोईन करके आपस में बादचीद और जो भी मन में doubt है वहाँ पूच सकते हो या फिर comment करके पूच सकते हो और एक बहुत से बंदोग doubt थे M.E.S. की cutoff के बारे में तो मैं उसकी एक बार cutoff दिखा दिता हूँ आपको 326 post code है उसका यह लीजी M.E.S. की cutoff यह है M.E.S. की cutoff आपकी S.E. काटेगरी की 1000 recount candidates available हूए है 40 के उपर यानि की 20 question के उपर आपकी cutoff लग गई है उसके बाद S.T. की आपकी 713 candidate पाए गए हैं जिसमें 40 पर ही है उसके अलावा O.B.C. की 1628 candidate पाए गए है जिसके 25 question सही है उनको पास क्या काई E.W.S. सबसे ज़्यादा मज़ा E.W.S. में है क्योंकि post ज़्यादा और बच्चे सिर्फ एक ही गुना के आसपास है इसकी भी cutoff 50 के उपर है journal candidate में बाहरी competition यानि की 4308 और 60 number आपके यानि 30 question जिसके सही है उसका यहाँ पे आया है number तो यह cutoff आप देख सकते हो SSC MES phase 11 selection post के अंदर है इन सब को अपने document से एड़ करने है document से एंड करने के बाद आपका verify हो गए तो document आपको फिर टेस्ट के लिए call आ जाएगी admit card आ जाएगी वहाँ पे आपको चिंता करने जुरूद नहीं है साड़ी information आपको दी जाएगी समय समय पर description में telegram group का link है वहाँ से आप join कर सकते हो कोई भी doubt वो comment करके जरूर पूछे धन्यवाद दोस्तों जैहिन